नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 15 दिसंबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो सबसे बड़े अपडेट रहेंगे वो रहेगा आपका H P U G first year का जो अभी ख़राब रिजल्ट आया हुआ है उससे संबंधित यहाँ पे एक अपडेट रहेगा। इसी के साथ जो यू जी फर्स्ट ईयर की जाँच कमेटी की फाइनल रिपोर्ट आनी है उस पर एक अपडेट है, उसके बारे में बात करेंगे। साथ में ही H P U G first year revaluation result पर भी बात करेंगे। इसी के साथ H P U P G first semester का जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है उसके संदर्भ में बात करेंगे। इसी के साथ H P U P G examination form से संबंधित भी यहाँ पे एक जो अपडेट आया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। साथ में ही है वो Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur से संबंधित भी एक यहाँ पे अपडेट है, उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ Sardar Patel University Mandi एग्जामिनेशन से संबंध में भी महत्वपूर्ण अपडेट है, तो इन सभी अपडेट्स के बारे में भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ बीएड पूरी करने के लिए यहाँ पे एक स्पेशल चांस भी मिला हुआ है। इसी के साथ टेंथ और प्लस टू के जो सेकंड टर्म होने हैं उनकी परीक्षाओं का शेड्यूल भी यहाँ पे जारी हो गया है। तो इन सभी अपडेट्स के बारे में जो है वो आज इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर हम लोग बात करें Himachal Pradesh school education board Dharamshala की, तो उन्होंने जो है वो टेंथ और प्लस टू का जो सेकंड टर्म का शेड्यूल है वो जारी कर दिया है। तो यहाँ पे जो प्लस टू के सेकंड टर्म की परीक्षाएँ हैं यहाँ पे मार्च में जो है वो स्टार्ट होंगी और इसके लिए जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उनको फिल करने की यहाँ पे जो लास्ट डेट है वो 19 दिसंबर रखी गई है। और ये जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो स्कूल के माध्यम से यहाँ पे जो है वो फिल होंगे और इनकी फ़ीस जो है वो पाँच सौ रुपये लगेगी। इसके बाद जो है वो अगर छात्र यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो उनको लेट फीस जो है वो देनी पड़ेगी। अभी तक जो फर्स्ट यहाँ पे टर्म का परिणाम है वो भी जारी नहीं हुआ है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट टर्म का रिजल्ट है टेंथ और प्लस टू का वो यहाँ पे दिसंबर लास्ट तक जो है वो जारी हो सकता है। इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो रिफंड पॉलिसी में शिक्षण संस्थानों को वापस करनी होगी विद्यार्थियों की फीस। तो कोविड काल में जो भी एडमिशनें रद्द हुई थी या माइग्रेशन हुई थी एडमिशनें और वहाँ पे जो भी इंस्टीट्यूट्स थे उन्होंने यहाँ पे जो विद्यार्थी थे उनकी फ़ीस रिफंड नहीं करी थी। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने जो है वो जो इतने भी शिक्षण संस्थान है उनको यहाँ पे एक नोटिस जारी कर दिया है कि कोविड काल में जो भी एडमिशन रद्द हुई थी और जिन भी स्टूडेंट ने यहाँ पे माइग्रेशन करवाई थी उनकी जो फीस है वो सारी की सारी फीस यहाँ पे इन सभी इंस्टीट्यूट्स को जो है वो रिफंड करनी होगी। इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur से संबंध में रहने वाला है। तो जेओ एग्जाम में बैठेंगे एक लाख युवा। तो इसके लिए प्रदेश भर में जो है वो चार सौ छिहत्तर सेंटर बनाए गए हैं और ये जो परीक्षा है वो पच्चीस दिसंबर को सुबह ग्यारह बजे से एक बजे तक आयोजित जो है वो की जाएगी। तो इस परीक्षा के लिए जो है वो लगभग यहाँ पे एक लाख युवा जो है वो एग्ज़ाम देंगे। तो इससे रिलेटेड जो भी एडमिट कार्ड है वो आयोग ने वेबसाइट पे अपलोड कर दी है। तो आप लोग जो है वो अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड के थ्रू अपने यहाँ पे एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हो। और ये जो एग्ज़ाम है वो 25 दिसंबर सुबह जो है वो 11 बजे से लेकर 1 बजे तक आयोजित किया जाए।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका H P U B Ed से संबंधित रहने वाला है। तो एच पी यू बी ने यहाँ पे जो है वो बी एड पूरी करने के लिए स्पेशल चांस दिया हुआ है और जो स्पेशल चांस है वो यहाँ पे दो हज़ार सतारह अठारह बैच, दो हज़ार अठारह उन्नीस बैच और दो हज़ार उन्नीस बीस बैच को दिया गया है। तो यहाँ पे इन जो भी बीएड के स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी किन्हीं रीजन की वजह से, तो उनको ये स्पेशल चांस मिला हुआ है। तो अब उनको जो है वो अपने सेमेस्टर पर क्लियर करने के लिए पर सेमेस्टर जो है वो बीस हज़ार रुपये फीस देनी होगी। यानी उनका अगर एक ही सेमेस्टर यहाँ पे रहता है तो उनको बीस हज़ार फीस लगेगी, दो सेमेस्टर रहते हैं तो उनकी यहाँ पे चालीस हज़ार जो फीस रहेगी। तो ये स्पेशल चांस मिला हुआ है। तो इसके तहत जो भी बीएड के स्टूडेंट्स हैं दो हज़ार सतारह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस बैच के, वो अपनी यहाँ पे डिग्री जो है वो पूरी कर पाएंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका H P U P G examination से संबंध में रहने वाला है। तो यहाँ पे जो एच पी यू के एग्ज़ाम को नेशन फॉर्म को फिल करने की जो लास्ट डेट थी, अब पहले यहाँ पे एक्सटेंड होके जो है वो चौदह दिसंबर हो गई थी, लेकिन अब जो है उसको एक्सटेंड करके यहाँ पे अट्ठाईस दिसंबर कर दिया है। तो जो भी एच पी यू के पी जी के स्टूडेंट है अब वो यहाँ पे अट्ठाईस दिसंबर तक अपने एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। तो जितने भी यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट के, डिग्री के, डिप्लोमा कोर्सेज के, रेगुलर री या पेयर ईकाडोल के स्टूडेंट या प्राइवेट स्टूडेंट हैं, वो यहाँ पे अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक जो है वो अपने एग्जामिनेशन फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। अब इस डेट को यहाँ पे एक्सटेंड जो है वो कर दिया है। बाकी जो भी एग्जाम होंगे अब वो यहाँ पे फरवरी महीने में जो है वो आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका H P U P G first year के जो एग्ज़ाम होने हैं उनसे संबंध में रहने वाला है। तो फरवरी के अंत में होगी एच पी यू की पी जी परीक्षाएं। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने जो सेशन है बाईस तेईस, जिसमें जो यहाँ पे पी जी की डिग्री कर रहे हैं स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे पहली बार जो है वो C B C S system जो है वो लागू हो रहा है, यानी कि क्रेडिट यहाँ पे हब सिस्टम जो है वो लागू हो रहा है। तो इस नई शिक्षा नीति को पीजी में लागू करने के उद्देश्य से जो है वो यहाँ पे पीजी में लागू कर दिया है। तो इन्हीं कारणों की वजह से जो है वो पीजी की परीक्षा यहाँ पे दो माह देरी यानी कि फरवरी दो हज़ार बाईस के तीसरे वीक में जो है वो स्टार्ट होंगी। इस नए सिस्टम में जो है प्रथम सेमेस्टर के प्रश्न पत्र सेट करने और पैटर्न में बदलाव भी किए जाने हैं, जिसके चलते यहाँ पे यूनिवर्सिटी को जो भी परीक्षाएं होंगी उनकी तैयारियों में समय लगेगा। इसी वजह से जो है वो विश्वविद्यालय नवंबर और दिसंबर माह में होने वाली ये पीजी की परीक्षाएँ जो है वो शुरू नहीं कर पाएगा यहाँ पे। तो इसी वजह से जो है ये सारी परीक्षाएँ अब जो है वो फरवरी महीने के लास्ट वीक में जो है वो प्रस्तावित की गई हैं। तो जिससे जो है छात्रों को यहाँ पे तैयारी करने का अतिरिक्त समय भी जो है वो मिल जाएगा। तो जो भी पीजी की फर्स्ट ईयर की एग्ज़ाम है यहाँ पे, वो यहाँ पे फरवरी लास्ट वीक में जो या थर्ड वीक में जो है वो होंगे। बाकी इसके एग्जामिनेशन फॉर्म जब भी फिल होंगे तो मैं आपको जो है वो बाय वीडियो यहाँ पे जो है वो इन्फॉर्म कर दूँ। अब यहाँ पे बात कर लें H P U U G first year का जो अभी खराब रिजल्ट आया हुआ है उसके संबंध में जांच कमेटी की रिपोर्ट कहाँ तक पहुँची, वहाँ पे क्या क्या यहाँ पे आगे कार्रवाई चली हुई है। तो यहाँ पे जो पहले तैंतीस सौ पुस्तकों की जो आपकी आंसर शीट थी उसकी रैंडमली चेकिंग हो रही थी, तो उसमें ये पाया गया कि दो हज़ार आंसर शीट्स ऐसी थी जहाँ पे जो है वो पहले चेकिंग कुछ और हुई थी और बाद में मार्क्स जो है उनके उनके बढ़ गए। तो यहाँ पे 2000 आंसर सीट्स ऐसी थी जहाँ पे विद्यार्थी जो थे वो दो तीन नंबर से फेल हो रहे थे और जो फर्स्ट टाइम उनकी चेकिंग हुई थी वहाँ पे वो ज़्यादा मार्क्स से फेल हो रहे थे। तो इस रीज़न की वजह से यहाँ पे जो 2000 की जो आंसर सीट्स थी उनकी यहाँ पे तीसरी बार भी चेकिंग जो है वो हो रही है। तो इसी के बाद जो है वो यहाँ पे एचपीयू जांच कमेटी की रिपोर्ट भी आएगी। तो इसके लिए अभी एक सप्ताह का समय लगेगा और ये जो न्यूज़ है आपकी ये जो कम से कम छः पाँच छः दिन पहले की है। तो अभी जो है आपका जो भी इस जांच कमेटी की रिपोर्ट है आपको एक दो दिन में देखने को मिल जाएगी, यानी कि आपको ये रिपोर्ट आज या कल तक जो है वो देखने को मिल जाएगी। जब इस रिपोर्ट के संदर्भ में कोई ऑफिशियल अपडेट आएगा तो मैं आपको यहाँ पे बाय वीडियो इन्फॉर्म कर दूंगा। और इसी के साथ जिन भी स्टूडेंट्स को लगता है कि वो पास हो जाएंगे वो अपना यहाँ पे रिवैल्यूएशन का फॉर्म जल्दी से जल्दी भर दें। और इस ये भी बहुत बताऊँ कि रिवैल्यूएशन का रिजल्ट कब आएगा, तो यहाँ पे रिवैल्यूएशन के रिजल्ट को आने के लिए कोई भी यहाँ पे फिक्स डेट नहीं होती है। यानी कि आपका रिजल्ट ऐसे जैसे आपका रिजल्ट अभी आ गया कि बीए का एक दिन आया, बीएससी का एक दिन आया, बीकॉम का एक दिन आया, तो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट ऐसे नहीं आता है। रिवैल्यूएशन का रिजल्ट जिस लोगों ने पहले फॉर्म फिल कर दिए होते हैं उनका पहले आ जाता है और जिन लोगों ने बाद में रिवैल्यूएशन के फॉर्म फिल करे होंगे तो उनका रिजल्ट जो हो बाद में आता है। यानी कि किसी एक दिन स्पेसिफिक डेट को ये रिवैल्यूएशन का रिजल्ट नहीं आता है। जैसे जैसे फॉर्म भरा होगा, जिसने पहले फिल किया होगा उनका रिजल्ट पहले आ जाएगा, जिन्होंने बाद में फॉर्म फिल किया होगा उनका रिजल्ट जो है वो बाद में यहाँ पे आएगा। तो ये जो भी रिजल्ट है आपको या तो दिसंबर लास्ट वीक या जनवरी फर्स्ट वीक में जो है वो रिवैल्यूएशन के रिजल्ट आपको अपने यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं कि जिन स्टूडेंट्स ने पहले रिवैल्यूएशन फिल कर दी है उनके रिजल्ट जो है वो दिसंबर लास्ट या जनवरी फर्स्ट वीक में यहाँ पे आने जो है स्टार्ट हो जाएंगे। और अगर किसी का यहाँ पे रिजल्ट आएगा तो मैं आपको बाय वीडियो जो है वो इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी जांच कमेटी की रिपोर्ट आपको आज या कल तक देखने को जो है वो मिल सकती है। जब भी आएगी तो मैं आपको यहाँ पे बाय वीडियो जो है वो इन्फॉर्म कर दूंगा। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे Sardar Patel University Mandi की बात करें तो उन्होंने जो है वो अपने पीजी टर्म एंड एग्जाम्स के लिए जो यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म है वो जारी कर दिए हैं। तो इन एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करने की जो लास्ट डेट है उन्होंने यहाँ पे 19 दिसंबर 2022 जो है वो रखी हुई है। और इसी के साथ जो MA English, MA economics, MA Hindi, MA political science, MA math और एमए हिस्ट्री है, वहाँ पे जो स्टूडेंट हैं वो एज ए प्राइवेट कैंडिडेट भी अपने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जिसके लिए फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जो है वो यहाँ पे उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस रखी गई है। तो आपने ये प्राइवेट वाले फॉर्म कैसे फिल करने हैं इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई है जिसका लिंक जो है मैं आपको आई बटन पर दे दूंगा। तो वहाँ पे जाके भी आप ये चेक कर सकते हो कि कैसे कैसे आपने अपना यहाँ पे प्राइवेट कैंडिडेट का फॉर्म फिल करना है। अब अगर रेगुलर की बात कर लें तो उनका जो यूजर आईडी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा और पासवर्ड डेट ऑफ बर्थ रहेगी, तो उसके माध्यम से वो यहाँ पे अपना फॉर्म फिल कर पाएंगे। लेकिन जो अभी रेगुलर वाली एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने की जो साइट है वहाँ पे सर्वर इशू आ रहा है, वो प्रॉपर तरीके से चल नहीं पा रही है। तो जैसे वो चल पड़ेगी तो मैं आपको यहाँ पे बाय वीडियो इन्फॉर्म कर दूंगा कि कैसे कैसे आप लोगों ने जो है वो यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो फिल करना है। तो जब भी आज दोपहर तक मे भी वो सही हो जाए तो उसके बाद जो है मैं आपको वहाँ पे बाय वीडियो भी इन्फॉर्म कर दूंगा। नेक्स्ट अपडेट देखें तो यहाँ पे जो Sardar Patel University Mandi है उन्होंने जो है वो यहाँ पे डेट शीट्स भी जारी कर दी हैं। जो भी यूजी और पीजी के एग्जाम होने हैं उन सभी के यहाँ पे जो टेंटेटिव डेट शीट्स हैं वो जारी हो गई हैं। तो इनमें एक बाद में चेंज भी हो सकता है, लेकिन अभी तक जो है वो आप लोग यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। जो भी आपका सब्जेक्ट है, जो भी आपकी स्ट्रीम है, उसके अकॉर्डिंग आपकी डेट शीट क्या रहेगी, तो ये सारी डिटेल भी जो है वो आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है, आपका कोई भी डाउट है, आपकी कोई भी क्वेरी है, तो आप लोगों ने मेरे टेलीग्राम लिंक ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद आप लोगों ने वहाँ पे मुझे एक पर्सनली मैसेज कर देना है, जो भी आपकी क्वेरी होगी या जो भी आपका डाउट होगा उसके रिगार्डिंग, तो जहाँ पे मैं उसको दूर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तथा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।